तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे डियोई की तरफ से प्रोवाइट किये गए क्लाश 10 सब्जेक्ट मैथ के लिए कॉस्टन ओफ जडे की वर्क सीट को जो की 16.10.2023 डेट के लिए है और आपका मिट्रम एक्जाम फिनिस हो गया है तो मौर्णिंग शिफ्ट प्लस इविनिंग शिफ्ट के जितने वेपर हुए सबके उफसल आंसर अपलोड है कॉमेंट में लिंक मिलेगी ओपन करके दोनों सिफ्ट के स्टूडेंट देख सकते हैं और प्रीबोड के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं ठीक है प्रीबोड में भी काफी कॉस्टन हो सकते हैं फुल स्डेवस आएगा तो कॉमेंट को चेक कर लेना आंसर चेक करके फिर से प् जिमन लिखे सूचियों में से कौन कौन सी सूची एपी बनाती है फर्स्ट कॉस्टन दो कॉमा छे कॉमा दस कॉमा चौदा डो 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 तो सोलिशन देखो आंसर नमबर फर्स्ट दो छे दस चौदा एवन हो गया यह एटू एथरी एफ़ोर अपने आप मान दो ठीक है तो हम निकालते हैं डी डी क्या होता कॉमन डिफरेंस हिंदी में सारवंतर बोलते हैं ठीक है तो ध्यान से देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे डी के लिए एटू में से एवन माइनस करते हैं मतलब दूसरे पद में से पहला पद हम घटाते हैं तो एटू माइनस एवन छे माइनस दो कितना आ जाएगा चार फिर से डी निकालेंगे तो आगे एथरी में से एटू घटाएंगे A3-A2 करेंगे value रखो 10-6 4 आएगा फिर से आगे अगले ट्रम से A4 से A3 घटाएंगे A4-A3 A4 आपका है 14 A3 है 10 14-10 आएगा 4 अब देखो ध्यान से D हर बार सेम है 4-4-4 ठीक है तो अगर सेम है तो आपको लिखना है इंगलिस में लिखोगे D is same every time हिंदे में सारवंतर हर बार एक जैसा है इसलिए इंगलिस में लिखोगे It is an AP और हिंदे में अता संख्याओं की सूची AP है अगर D आपका सेम निकलेगा तो AP है अगर D सेम नहीं है तो AP नहीं है यही ध्यान रखना यही question में पूँच रहा है ठीक है यह answer first हो गया ऐसे ही screen shot ले लो लिख लो कहीं पर कोई doubt हो तो बताना अगला question देखो Question 2 0,2,6,9 solution देखो answer second 0,2,5,9 A1,A2,A3,A4 ठीक है लिख लिए D निकालो A2-A1 2-0,2 आएगा फिर से D निकालो A3-A2 5-2,3 आएगा फिर से D निकालो A4-A3 value रखो 4 आएगा 9-4 sorry 9-5,4 आएगा D same है नहीं है तो इंग्लिज में क्या लिखो कि D is not same every time hence it is not an AP हिंदी में D चाओ तो सारवंतर लिख सकते हो हर बार एक जैसा नहीं है अता संख्यों की सूची AP नहीं है समझ के बराबर नहीं निकला तो नहीं है बराबर निकलता तो होता बस यह आपको लिखना है समझ के अगला कोस्टन देखो थर्ड कोस्टन 3,6,9,12 थर्ड का सोलिशन देखो आंसर थर्ड फिर से सेम A1, A2, A3, A4 मान लिया D निकालो A2 माइनस A1 6 माइनस 3 3 आएगा फिर से D निकालो A3 माइनस A2 करो 9 माइनस 6 3 आएगा फिर से A4 माइनस A3 करो 12 माइनस 9 3 आएगा सेम आए ना तो यहाँ पर लिखोगे D is same every time English में Hence, it is an AP ध्यान से देखो 3 3, 3 से मारा इसलिए ठीक है ना इंदिम लिखो सारवंतर हर बार एक देशा है इसलिए संख्याओं की सुची AP है ठीक है आएगा अगला Question 4 or last 2,5,9,12 solution देखो आएगा 2,A1 हो गया 5,A2 9,A3 12,A4 ठीक है फिर से D निकालो A2 माइनस A1 5 माइनस 2 3 आएगा फिर से D निकालो A3 माइनस A2 करो 9 माइनस 5 4 आएगा फिर से D निकालो A4 माइनस A3 करो value रखो 12 माइनस 9 3 आएगा तो ध्यान से देखो 3,4,3 सेम है नहीं है इंग्लिस में लिखो D is not same every time So it is not an AP हिंदी में D हर बार एक जैसा नहीं है इसलिए संख्याओं की सूची AP नहीं है ठीक है ना इसे साथ ही वक्स complete कहीं पर कोई डाउट है तो कोमेंट कर सकते हो कोमेंट में लिंक मिलेगी मिट्रम पेपर का solution देख लो और लास्ट यर प्रीबोर्ट पेपर का solution देखना है विद कोईशन पेपर तो भी लिंक पेस्टे देख सकते हो मिलते हैं अगली वीडियो में thank you for watching